आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के साथ। 18 सितंबर एक प्रसिद्ध भारतीय थियोसोफिस्ट और स्वतंत्रता सेनानी भगवान दास की पुण्यतिथि भी है। शिक्षक भगवान दास ने कई शैक्षणिक संस्थानों के साथ साथ वाराणसी के मशहूर काशी विद्यापीठ की भी स्थापना की। वे ब्रिटिश भारत की केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा के भी सदस्य रहे। भगवान दास का जन्म 12 जनवरी अठारह को वाराणसी में हुआ था। एनी बेसेंट के एक भाषण से प्रेरित होकर भगवान दास अठारह में थियोसोफिकल सोसाइटी में शामिल हो गए।
थियोसोफिकल साहित्य में उनके योगदान के लिए थियोसोफिकल सोसाइटी ने उन्हें सन 1900 में सुब्बा राव पदक से सम्मानित किया। सन 1921 में भगवान दास को असहयोग आंदोलन से जुड़ने के कारण एक साल के कारावास की सजा सुनाई गई। लेकिन अंग्रेज सरकार के एक प्रस्ताव पर उन्हें केवल पांच सप्ताह बाद रिहा कर दिया गया।
भगवान दास कई वर्षों तक अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के विभिन्न पदों पर कार्य करते रहे। 1934 में वो उत्तर प्रदेश की विधानसभा के लिए चुने गए। 1955 में भगवान दास को साहित्य और शिक्षा में उनकी उपलब्धियों के लिए भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 18 सितंबर उन्नीस के दिन भगवान दास इस दुनिया से कूच कर गए।